नमस्कार, दोस्तो, अज हम Nonky Pox के बारे में बात करेंगे. तो सबसे पहला प्रश्निए उठता है कि Monky Pox क्या होता है? हम लोगों ने बच्छपन में चेचक के बारे में सुना हैं, या माता के बारे में सुना हैं. तो मॉमकीपक्स है यह भी एक वाइरस है और यह इसी परिवार का एक सदसी है उसी परिवार का एक खिस्सा है इस वाइरस की शुरुवाद जो है वो एफरिका में हुई थी और यह अकसर वाइरस जानवरों में पया जाता था यह एक zoonotic disease है, zoonotic का मतलब होता है जो जानवर से इनसान में आती है और ऐसा इसलिए होता है क्यूंकि इनसान जो है वो जानवरों के साथ अपना रख रखाव जादा करता है या कुछ ऐसे जानवर होते हैं जनको आपालने की कोशिश करता है तो अकसर ऐसा करने से जानवर का जो इनसान में भी आजाता है और फिर वो एक इनसान से बाकी इंसानों में फैल के बिमारी का रूप धारन कर लेता है जो मंकी पॉक्स है इसकी शिरुबात जैसे मैंने आपको बताया अफ्रिका से हुई थी अफ्रिका से बाकी देश्यों में चला गया क्यूंकि अपरिका स और इस दोरान ये infection हुआ है अक्सर ये monkeys में पाया जाता जैसे इसका नाम है उनको primates वोलते हैं तो ये ये जो है हमारे हमारे humans हैं जो हम इनसान हैं उनसे मिलते जूलते हैं बट बाकी जनवरों में जैसे रोडंट्स में भी इस वाइरस को पाया गया है ये कैसे पायलते है दूसरा सावाल ये उठता है लिग है ये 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 वाइरस तब जाता है य SWक्ते रहें मंगी WORS का इंफेक्ष्ण हो या किcussी विक्त को मंगी वाख का स्काया है और हम उनके contact में आगे तब ये फेलता है, तो ये touch करने से, उनकी secretions को handle करने से, उनके खांसने से, तो जब भी उनकी association में रहेंगे, close contact में रहेंगे, उनको देखबाल करने में, नर्सिंग स्टाफ होता है, डॉक्टर्स होते हैं, तो जब उनके डच में आते हैं, तो अगर प्रॉपर प्रिवेंशन ना लिये जाएं, तो मंकी पॉक्स एक विक्ति से दूसरे विक्ति में बिल्कूल आराम से ट्रांसफर हो सकता है. तीसरा पॉशन ये है कि इसके लक्षण क्या है? एक बार मंकी पॉक्स का विरस हमारे शेरी में आता है, दो बिमरी आने में कम से कम एक से दो सप्ता का समय लगता है. बिमारी वाइरल की तरह होती है, जैसे हम माता के देखते हैं, माता के अंदर में बुखार होता है, उसमें रैश होता है, उसके अंदर में गाठें हो जाती है, फ्लू के सिम्टम्स होते हैं, सिर में दर्द, बदन में दर्द, ये बहुत कॉमन सिम्टम्स है इस चीज़ के, ल माइर टुरए को सात्में जोड़ों में जड़ता है कर देक्टे अ Dw चुक रूपर होता है प्रणक आपर के बदन के उपर में होता है उ पर हुपर में ज्यादा हो जाता है मुह के अUNDर माइभी चाले हो सकती हैं इसके गारण से खाने बेने में दिक Thanks Wow इसका डाइग्नोसिज सबसे पहले होता है कि सिम्टम्स क्या है क्रनिकल एग्जामनेशन क्या है क्या मरीज ऐसे विक्ति के टच में आ चुका है क्या मरीज के विदेज जाने की हिस्ट्री है कि नहीं है और फिर उसके सिम्टम्स क्या है किस तरह से है तो इस तरह से सबसे पहल में हम इसको देख सकते हैं इसकी सबसे बड़ी importance क्या है? Importance यह है कि एक disorder जल्दी फाहलता है इसकी communicability ज्यादा है यह एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में होने के चांच से ज्यादा होते हैं अकसर यह दो से तीन सब्टा चार सब्टा के अंदर में ठीक हो सकता है लेकिन कई लोगों को इसके कारण complication हो सकती है, भुखार हो सकता है, pneumonia हो सकता है, infections हो सकते है and sepsis हो सकता है जोडोह में दर्ध हो सकता है तो यह सारी चीजें किसी किसी व्यक्ति में ऐसी हो सकती है. इसलियए हमें इसको साब्धानी बरतनी कडती है मास्क पहनना है, बाकी लोगों को टच से दूर में रहना है, जिनको ये संभावना है इस प्रॉब्लम की, तो यही इसमें एक प्रिवेंशन का एक तरीका है, इसकी कोई विशेश दवाई नहीं है, एक एंटिवारल दवाई है, लेकिन उसकी अविलेबिलिटी अभी ज्याद इसके अंदर हमने कहा ग्लाउज उसकरना है, फेसमास्क उसकरना और जो जो केर कर रहे हैं, उनको एक्स्रा साफधानी इसमें बरतनी पड़ेगी, इसका कोई विशेश वेक्सीन आज की दिर में नहीं है, लेकिन वेक्सीन कई देशों में अवेलेबल है, और जो प्राने व वेक्सीन लगे हुए थे पहले जमाने में, लेकिन 1977 के बाद चेचक तो दुनिया से लुक्त हो गया था, उसके बाद से उसकी वेक्सीन नहीं हो रही है, इसले कुछ लोग को बेनेफिट मिल सकता है, जिनके चेचके वेक्सीन लग चुके हैं, जो पहले 70s में, 60s में पैद